Hello viewers, welcome to hemanshi's world. Viewers, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया वीडियो लेके आई हूँ।
तो व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही different style का, आप चाहें तो इसको कहें Gulab paratha या बोले तो ulta paratha, और ये लखनऊ का मशहूर पराठा है। तो आइए देखते हैं इसकी रेसिपी। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही यूनिक है, बहुत ही different टाइप की रेसिपी है और I hope आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा व्यूअर्स। और रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल SUBSCRIBE नहीं किया है तो इसे SUBSCRIBE कर लीजिए लाल बटन को दबा के। बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट मिलती रहे और ये बिल्कुल फ्री है। तो चलिए व्यूअर्स, शुरू करते हैं Gulab paratha बनाना। और इसके लिए हमें आटा गूँथना होगा पहले। तो आटा गूँथने के लिए यहाँ मैंने एक बाउल ले लिया है। इसके अंदर मैं डालूँगी एक कप नाप के मैदा। यहाँ पे मैंने मेजरिंग कप नाप के लिया है और जितना मैंने मैदा लिया है उतना ही मैं लाऊँगी गेहूँ का आटा। तो एक कप मैंने मैदा लिया है, एक ही कप मैंने गेहूँ का आटा लिया है। इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी एक आधा चम्मच के करीब नमक। नमक थोड़ा सा कम ही डलता है इसके अंदर। अब मैं इसके अंदर एक चम्मच भर के डाल दूँगी घी। और इसके साथ साथ देखिए ये दो से तीन चम्मच दूध के अंदर, गुनगुने दूध के अंदर मैंने यहाँ केसर भिगो के रखा है दो चुटकी के करीब, ये इसके अंदर डाल देंगे। ये लखनऊ का मशहूर पराठा है व्यूअर्स, तो थोड़ा सा नवाबी स्टाइल का है। I hope आपको इसकी रेसिपी अच्छी लगेगी। तो इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से हाथ की सहायता से, ताकि घी अच्छे से मिक्स हो जाए और नमक भी मिक्स हो जाए और गुठलियाँ ना रहें इसमें। तो व्यूअर्स, एक बार अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको मैं गूँथ लूँगी। तो यहाँ मैंने लिया है आधा दूध एंड आधा पानी, मिक्स कर लिया है एक कटोरे में। और ये गुनगुना है, गुनगुना लेना होगा हमें आधा क्वांटिटी दूध की और आधा क्वांटिटी पानी की। उससे हमको ये आटा गूँथ लेना होगा और हमको ये सॉफ्ट कंसिस्टेंसी का आटा गूँथना है, जैसे यूजुअली हम पराठे के लिए गूँथते हैं। तो देखिए व्यूअर्स, यहाँ पे मैंने ये आटा गूँथ लिया है और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। तो अब थोड़ा सा मैं इस पर तेल लगा दूंगी और फिर से इसको गूँथ लूँगी ताकि ये बिल्कुल स्मूथ हो जाए। और उसके बाद इसको रेस्ट करने के लिए हम रखेंगे कम से कम दस मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से लचीला हो जाए और सॉफ्ट हो जाए, ताकि जब हम पराठे बनाएं तो और सॉफ्ट बने इसके। तो देखिए इसको मैंने गूँथ लिया है। अब ढक के मैं इसको कम से कम दस मिनट रेस्ट करने रख दूँगी। तो देखिए व्यूअर्स, दस मिनट हो गए हैं, हमारा आटा बिल्कुल अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो गया है। आइए अब इससे पराठा बनाना शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट हो गया है हमारा आटा। और मैंने थोड़ा सा सूखा आटा ले लिया है। अब मैं एक छोटा सा पराठे के लिए बॉल बना लूँगी।
आप चाहें तो वैसे बड़ा भी बना सकते हैं, लेकिन इस आकार का ही बनाइए, ज़्यादा अच्छा लगता है। देखिए इतना छोटा मैंने लिया है टेनिस की बॉल जितना। और इसको रोल करके थोड़ा सा आटा लगा के हमको छोटी सी इसकी डिस्क बेल लेनी है, छोटी सी पूड़ी की साइज़ का इसको पहले बेल लेना है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी बिल्कुल ही different तरीका इसको रोल करने का। व्यूअर्स, इसको रोल करने में ही सारा मज़ा है। आप देख सकते हैं इसमें केसर के अभी से रेशे दिख रहे हैं। तो यहाँ मैंने ले लिया है एक चाकू और चाकू से बिल्कुल सेंटर में लेके इसको हाफ कट कर लेंगे हम। इस तरीके से कट लगा लेंगे और एक एंड को पकड़ के ऐसे रोल करते जाएंगे। आप देख सकते हैं मैं कैसे घुमा घुमा के इसको रोल कर रही हूँ। और ये पूरा घुमा लेने के बाद इस तरीके से फूल की तरह बन जाता है। ये गुलाब के फूल की तरह पंखुड़ियाँ बन जाती हैं। तो आप इसकी पंखुड़ियों को फैला के इसको ऐसे दबा दीजिए। तो ये हमारी जो लोई है पराठा बनाने के लिए ये तैयार हो गई है।
तो चलिए व्यूअर्स, एक और ऐसे बना लेती हूँ मैं। और इस तरीके से थोड़ा सा आटा लेके और मैं इसको बेल लूँगी हल्का सा, छोटा सा पूड़ी के आकार में बेल के, और फिर इसके बीच में कट लगा दूँगी चाकू से। सेंटर से लेके हमको कट लगाना है। और इस तरीके से एक एंड को लेके हम इसको रोल करते जाएंगे और दूसरे एंड तक ले आएंगे रोल करके। और देखिए इस तरीके से फूल बन जाएगा और ये बहुत ही सुंदर लगता है, प्रिटी लगता है। इसीलिए इसको gulab paratha बोलते हैं, क्योंकि इसकी जो लेयर्स होती हैं वो गुलाब के जैसी होती हैं। तो इसको अब हम थोड़ा सा दबा देंगे लेयर्स को और ये हमारी जो लोई है ये बनके तैयार है बेलने के लिए। तो ये तो हो गया व्यूअर्स एक तरीका ये पराठा बनाने का। ये तो सिंपल पराठा बनेगा, लेकिन मैं आज आपको बिल्कुल ही different style ka paratha एक और इसी से बनाना सिखाऊंगी जो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो यहाँ हमको क्या करना होगा, सिंपली एक लोई लेके हमको बेल लेनी होगी, जैसे हमने दूसरे पराठे के लिए बेली थी इसी तरह के नॉर्मल पूड़ी के आकार की। और आप देख सकते हैं इसमें अच्छे से केसर दिख रहा है हमारा। तो सिंपली इसको भी बीच में से मैं काट लूँगी, सेंटर से लेके काट लेंगे। और यहाँ पे मैंने लिया है एक मसाला, ये मैंने निकाला है अचार की शीशी में से। कोई भी आपका केरी का या मिक्स मिक्स वेजिटेबल का अचार होगा उसके अंदर बॉटम में ये मसाला होता है। तो दो छोटे चम्मच मैंने मसाला निकाल दिया है उसमें से और थोड़ा सा मसाला हम इसके ऊपर ऐसे लगा देंगे। इससे क्या होगा व्यूअर्स, ये बहुत ही चटपटा सा और इंटरेस्टिंग सा पराठा बनेगा। तो इस पर मैं थोड़ा सा तेल डालूंगी, दो से तीन बूंद, ताकि ये फैल जाए ईजीली हमारा मसाला। और हम मैंने सिर्फ सूखा मसाला लिया है, ज़्यादा तेल वगैरह नहीं निकाला है। तो इसको फैला दिया है, देखिए बिल्कुल इवनली फैला दिया है। अब इस मसाले के साथ हम इसको रोल कर लेंगे।
तो देखिए इस तरीके से जैसे सिंपली मैंने पहले वाले दो रोल किए थे, उसी तरीके से मैं इसको भी रोल कर लूँगी। और ये देखिए हमारा ये अचारी मसाले वाला चटपटा गुलाब पराठे का लोई बनके तैयार हो गया है। तो ये देखने में जितना सुंदर है, उतना ही बनाने में भी इंटरेस्टिंग है। आपको बनाते बनाते इससे प्यार हो जाएगा। ये इतना सुंदर दिख रहा है देखने में ही। तो व्यूवर्स इसको भी इस तरीके से बिठा के और इसको दबा देंगे और ये हमारी मसालेदार चटपटी गुलाब पराठे की लोई तैयार हो गई है। तो आइए इनको बेल लेते हैं। तो पहले मैं सिंपल वाली बेल लूँगी नॉर्मली, जैसे हम पराठा बनाते हैं इसी तरीके से हमको बेलना है। थोड़ा सा आटा दोनों तरफ लगा के, और इसमें जितनी अच्छी लेयर्स आती हैं उससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा बनता है। तो सिंपल जो गुलाब पराठा है वो तो आप खा सकते हैं किसी सब्जी के साथ या दही के साथ सिंपली खा सकते हैं, या किसी ग्रेवी वाली सब्जी के साथ खाइए। और लखनऊ में इसे खाया जाता है चिकन मटन के साथ, आप वेज सब्जियों के साथ भी खाया खा सकते हैं इसको। और ये देखिए मैंने इसको पतला पराठा इसका बेल लिया है। आइए अब इसको सेक लेते हैं। और सेकने का प्रोसेस भी व्यूअर्स थोड़ा सा different है।
तो देखिए व्यूअर्स, पराठा बनाने के लिए हमने तवा ले लिया है और क्योंकि हम बना रहे हैं ulta paratha तो तवे को मैं कर दूंगी उल्टा और हम उल्टी तरफ से पराठा सेकेंगे। वैसे आप चाहें तो सीधी तरफ से भी सेक सकते हैं, लेकिन लखनऊ में ये पराठा उल्टी तरफ से सेका जाता है। तो इस पर मैंने थोड़ा सा तेल लगा के इसको चिकना कर दिया है, पहले ही साफ़ कर दिया था और उसके बाद कपड़े से पोंछ के ये पराठा मैंने डाल दिया है। तो सिंपली जैसे हम पराठा बनाते हैं उस तरीके से बनाएंगे। थोड़ा सा ये सिक जाएगा तो इसको पलट देंगे चिमटे की सहायता से और उसके बाद दूसरी तरफ से भी पलट देंगे। देखिए सिकने के बाद तो इस पर अच्छे से गुलाबी स्पॉट्स आ जाते हैं। और ulta paratha बहुत ही टेस्टी है, लखनऊ का मशहूर है, तो आप ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए कितने अच्छे गुलाबी दाने आ गए हैं इस पर। अब इसको कपड़े की सहायता से हम फुला लेंगे और अगर आपका नहीं भी फूलता है तो कोई बात नहीं, क्योंकि इसके अंदर लेयर्स हैं तो ज़रूरी नहीं है ये फूले, लेकिन इसके अंदर जो लेयर्स हैं वो बहुत ही अच्छी लगती हैं। आपने लच्छा पराठा खाया होगा तो लगभग वैसा ही टेस्ट रहता है इसका, वैसा ही टेक्सचर भी रहता है। तो इसको मैं अच्छे से कपड़े की मदद से सेक लूँगी और आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा है। तो इसके ऊपर हल्के गुलाबी दाने आने तक हमको अच्छे से सेक लेना है और उसके बाद इसको घी लगा के सर्व करेंगे हम। और आप इसको अच्छी अच्छी रस्से वाली सब्जियों के साथ खा सकते हैं, सूखी सब्जियों के साथ खा सकते हैं, सिंपल दही और अचार के साथ भी खा खा सकते हैं। हमारा बढ़िया सा ulta paratha बनके तैयार हो गया है और इसको मैंने घी लगा के सर्व कर दिया है और ये बहुत ही टेस्टी बना है। तो आइए दूसरा जो अचारी पराठा था उसको भी सेक लेते हैं। और इसमें आप देख सकते हैं इजी तरीके से कितने अच्छे तरीके से अचार दिख रहा है, केसर दिख रहा है इसमें। तो ये बहुत ही टेस्टी होने वाला है, इसमें से खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है।
तो देखिए इसको भी ऐसे सिंपली हम सेक लेंगे। और पहले वाले पराठे को मैंने कपड़े से सेका था, इस वाले पराठे को मैं तेल लगा के सेकूँगी और आँच को मैं मीडियम फ्लेम पे ही रखूँगी। तो देखिए दोनों तरफ से हल्का सा सेकने के बाद इसको हल्का सा हम कप पहले कपड़े से सेक लेंगे ताकि अच्छे से सिक जाए। उसके बाद इसको तेल लगा के फिर से सेकेंगे और ये बहुत ही टेस्टी बनता है व्यूअर्स, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इस तरीके का अचार वाला जो पराठा है उसको टिफ़िन में डाल के भी दे सकते हैं बच्चों को। ये बहुत ही टेस्टी लगता है, चटपटा लगता है, बिल्कुल भी बोरिंग नहीं लगता। तो सिंपली आप बहुत ही आसान तरीके से डेली टिफ़िन में आप इस तरीके का पराठा बना के दे सकते हैं। और आप चाहें तो मैदा है उसको स्किप भी कर सकते हैं, आप टोटल गेहूं के आटे का पराठा भी बना के दे सकते हैं। तो व्यूअर्स ये हमारा पराठा बन के तैयार हो गया है और आई होप आपको ये लखनवी Gulab paratha या ulta paratha की रेसिपी अच्छी लगी होगी। और अगर अच्छी लगी है तो लाइक का बटन ज़रूर से ज़रूर क्लिक कीजिएगा। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल मत भूलिएगा और इस रेसिपी को आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं व्यूअर्स ऐसी किसी बढ़िया रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय। और ये कुछ दूसरे वीडियोस हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.